हेलो दोस्तों, नमस्कार, मैं प्रिंस और आप देख रहे हैं SCORE MORE। चलिए हम लोग Speedy Samanya Vigyan जो है इसकी सीरीज को आगे बढ़ाते हैं और आज हम लोग देखने वाले हैं मॉडल सेट 13 से लेकर 18 तक के सामान्य विज्ञान के सभी क्वेश्चंस को। और जैसा कि आपने थंबनेल में देखा होगा कि सामान्य विज्ञान भोजपुरी में, जी हाँ, एकदम से देसी अंदाज में समझाने की मैं पूरी पूरी कोशिश करूंगा। और यदि आप लोगों को लगेगा कि कुछ और सुधार चाहिए इसमें और यदि डाउन टू अर्थ जाना हो मुझे, तो वो भी मैं करके आपको दूंगा। मैं पूरी पूरी कोशिश करूंगा कि आपको ये पूरा वीडियो एकदम देसी अंदाज में, जिसको खांटी अंदाज कहते हैं, उसमें आपको समझ में आए। और जितने भी एग्जाम्स होने वाले हैं आगे, चाहे वो ग्रुप डी हो, सी बी टी टू हो, एस एस सी जी डी हो, जो भी हो एग्जाम, जिसमें यदि साइंस सेक्शन का क्वेश्चन आएगा तो वो इस स्पीडी से ही आएगा और इस मॉडल सेट से ही आएगा। तो आप लोग आंख मूंद के इस पूरे सीरीज को करते जाइए और देखिए आपको फ़ायदा जरूर से जरूर पहुंचेगा। चलिए हम लोग स्टार्ट करते हैं इस क्वेश्चन को, मॉडल सेट 13 के पहले क्वेश्चन को। ब्लैक होल का सिद्धांत किसने प्रतिपादित किया था? ये किया था एस चंद्रशेखर ने। अब ब्लैक होल जो है इसके बारे में आपको थोड़ा सा मैं जानकारी दे दूं तो इसकी डेंसिटी बहुत ही ज़्यादा हाई है। यदि यहाँ से एक चम्मच आप मिट्टी उठाते हैं, यहाँ का मतलब मिट्टी नहीं एक्चुअली, एक चम्मच ब्लैक होल का आप मॉलिक्यूल्स उठाते हैं, वो इतना ज़्यादा भारी हो जाएगा आप उठा नहीं पाएंगे। मतलब उसका डेंसिटी बहुत ही ज़्यादा हाई है, ऐसा कह सकते हैं। बोतल का कार्क किस वृक्ष की छाल से बनाया जाता है? तो इसको कोक की छाल से बनाया जाता है। इसको आप रट जाइए, जो चीज़ समझाने वाली होगी मैं उसे डाउन टू अर्थ जाके एकदम समझाऊंगा। दूध से क्रीम को अलग करने पर दूध के घनत्व पर क्या प्रभाव पड़ेगा? देखिए, जब हम दूध में से क्रीम को निकाल देंगे, क्या करेंगे, दूध से क्रीम को बाहर कर देंगे, तो उसमें जो घु-, और ज़्यादा किसी चीज़ को घुलाने की क्षमता जो होगी बढ़ जाएगी। इसका मतलब होगा कि उसका घनत्व जो है वो बढ़ जाएगा। लोगों में दिक्कत क्या होती है कि सोचते हैं कि अच्छा निकाल दिया तो, तो घट जाएगा, नहीं, यहाँ पे यही उल्टा पड़ जाता है कि दूध का घनत्व जो होता है वो बढ़ जाता है। जंग लगने पर लोहे में क्या होता है? देखिए, जंग जैसे ही लोहे पर लगेगा मतलब क्या होगा, आयरन ऑक्साइड की परत हो जाएगी उस पर, तो उससे क्या होगा, वो लोहा और भारी हो जाएगा। ठीक है, खराब तो होगा, जब आप आयरन जो उसमें जंग लगा उसको जब झाड़ देंगे तो उसका वजन कम होगा, लेकिन जब उस पर जंग रहेगा तब उसका वजन क्या रहेगा, भारी हो जाएगा। ठीक है, चिकित्सा शास्त्र का जनक किसे कहा जाता है? तो हिप्पोक्रेटस को चिकित्सा शास्त्र का जनक कहा जाता है। मनुष्य के शरीर में कितना प्रतिशत जल होता है? तो 65 से 80%, जनरली 70% आप कह सकते हैं कि एक आदमी के शरीर में 70% जल रहता है। किस रोग में रक्त का थक्का नहीं जमता है? तो हीमोफीलिया जो रोग है ये जेनेटिक प्रॉब्लम है, मतलब तारा पापा के रहे तो तोहरो हुई, और ओकर आगे और हो सकता कि माने मतलब कोई गारंटी नहीं है कि आपको होगा ही, लेकिन जेनेटिकली ये बढ़ घट मतलब जा भी सकता है, नहीं भी जा सकता है। एक ये है हीमोफीलिया और दूसरा है कलर ब्लाइंडनेस, जिसमें लाल हरा रंग में दिक्कत होती है समझने में, जिससे रेलवे ड्राइवर आप नहीं बन सकते हैं या बहुत सारे डिफेंस सर्विसेज में आप नहीं जा सकते हैं यदि आपको वर्णांधता रहेगा तो। तो ये दोनों जो है रोग वो क्या है, जेनेटिक्स चलते हैं। कुपोषण में सबसे अधिक किसकी होती है, मतलब कुपोषण में सबसे अधिक कमी किसकी होती है, तो प्रोटीन की कमी हो जाती है। इससे क्वाशियोरकर और मरास्मस नामक बीमारी हो जाती है। कौन कौन बीमारी होगा, तो प्रोटीन कम हो जाएगा आपके शरीर में तो क्वाशियोरकर्स और मरास्मस नामक बीमारी हो सकती है। शरीर में यूरिया किस अंग में बनता है, देखिए यूरिया जो है यकृत में बनता है। अब कई लोग यकृत समझ के तुम घबरा जाते हैं, अरे नहीं भाई, यकृत को लीवर कहते हैं, ठीक है। तो लीवर में आपका यूरिया बनता है और लीवर में ही पीत रस बनता है, जिसको आप लोग इंग्लिश में बाइल जूस कहते हैं, ठीक। और वही आके स्टोर होता है गॉल ब्लैडर में, यानी पित्ताशय में, और तब जाके वो बाहर आता है जब भोजन अंदर जाने लगता है छोटी आंत में। तो मनुष्य में बुढ़ापा किस ग्रंथि के लुप्त हो जाने के कारण आता है, तो जब थाइमस ग्रंथि लुप्त हो जाती है, मतलब काम करना बंद कर देती है, लुप्त क्या हो जाएगी, उड़ जाएगी नहीं, रहेगी शरीर में ही, लेकिन अब काम करना जब बंद कर देगी तो आपके शरीर पर अब बुढ़ापा आने लगेगा। और मानव जीवन का जो अध्ययन है, मतलब बचपन से बुढ़ापा तक का जो अध्ययन किया जाता है, या फिर मानव जब से जन्म लिया तब से अभी तक का जो स्थिति रहा उसके अध्ययन को कहते हैं एंथ्रोपोलॉजी। रक्तचाप किसके द्वारा नियंत्रित होता है, यानी कि आपका कभी ब्लड प्रेशर बढ़ जाता है, कभी घट जाता है, तो इसका नियंत्रण कौन करता है, तो एड्रिनल ग्लैंड करता है, एड्रिनल ग्रंथि करता है। दूध की किस ताप पर पाश्चरीकृत किया जाता है, देखिए दूध को बासठ डिग्री सेल्सियस पे पाश्चरीकृत किया जाता है। अब मामला यहाँ पर फंसता है कि पाश्चरीकृत क्या कहलाता है, तो पाश्चराइजेशन की खोज की थी किसने, जिसने कुत्ता काटने पर जो रेबीज की टीका की खोज की थी, यानी लुई पाश्चर ने, उसने दूध के पाश्चरीकरण की खोज की। इसका मतलब क्या है कि आप लोग खरीद के लाते हो सुधा वाला पैकेट वाला दूध, एक एक दिन तक रह जाता है घर में, और उन्हें दुकान पर भी एक दिन रख ले होता है, मान दो दो दिन चल जाता है, क्या है। और घर के गाय के दूध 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 रख के देखो एक दिन में खराब हो जाएगा। इसके पीछे कारण है पाश्चराइजेशन। तो एक सर्टेन टेम्परेचर होता है, उतना पर उसको गर्म करके फिर उसमें एक रूल है, वो यहाँ पे बताने लगे थोड़ा सा टाइम लग जाएगा। तो पाश्चराइजेशन एक प्रोसेस है जिससे दूध को लंबे समय तक ठीक रखा जा सकता है, बस यही आप जान कर रखिए। खोज किसने की थी, लुई पाश्चर ने। बी एच सी दस परसेंट का व्यापारिक नाम क्या है, इसको कहते हैं गैमैक्सिन। क्या कहते हैं, गैमैक्सिन। दूध का खट्टा होना किसके द्वारा होता है, तो जीवाणु होता है लैक्टोबैसिलस, जिसके कारण बैक्टीरिया, जीवाणु को इंग्लिश में बैक्टीरिया कहेंगे। तो दूध का खट्टा किसके द्वारा होता है, तो वही लैक्टोबैसिलस जीवाणु के कारण। कपास की खेती के लिए सर्वोत्तम मिट्टी कौन सी है, तो कपास की खेती के लिए काली मिट्टी सर्वोत्तम होती है। काली मिट्टी को रेगुर मिट्टी भी कहते हैं। और ये पाई कहाँ जाती है, तो जहाँ पे मतलब महाराष्ट्र वाला जो एरिया है वहाँ पे मिट्टी होती है आपकी काली मिट्टी, वहीं पे कपास की खेती ज़्यादा होती है। तो इससे आप कह सकते हैं कहीं कहीं पूछता है कि कपास की खेती कहाँ ज़्यादा होती है, तो भाई काली मिट्टी जहाँ ज़्यादा रहेगी वहाँ कपास की खेती होगी, तो ये महाराष्ट्र के एरिया में होगी। बच्चे का लिंग निर्धारण किसके द्वारा होता है? तो पिता के गुणसूत्र से बच्चे का लिंग निर्धारण होता है। एक्चुअली होता क्या है, जब हम मानव में कोई बच्चा जन्म लेता है तो उसमें होता क्या है, अर्धसूत्री विभाजन होता है। मतलब 22 गुणसूत्र तो माता से लेगा, 22 पिता से लेगा, लेकिन पिता माता के पास क्या है, एक्स एक्स गुणसूत्र है और पिता के पास एक्स वाई गुणसूत्र है। तो यदि वो एक्स ले लिया, 22 प्लस एक्स ले लिया, तो इसका मतलब पुत्री का जन्म होगा। यदि 22 प्लस वाई ले लिया, इसका मतलब होगा कि पुत्र का जन्म होगा। मतलब उसके लिए जिम्मेवार कौन है? पुत्र, सॉरी पिता है। माता कभी जिम्मेवार लिंग निर्धारण के लिए नहीं होते, क्योंकि माता का गुणसूत्र जब भी आधा बटेगा और सूत्री विभाजन में तो हमेशा एक्स ही देगी, लेकिन पिता पे डिपेंड करता है कि वो एक्स दे रहा है कि वाई दे रहा है। अब ये किसी के हाथ की बात नहीं है, मतलब किसी के बस की कहानी नहीं है कि वो एक्स दे सकता है वाई दे सकता है, वो लेबोरेटरी में हो सकता है ऐसा कुछ। जीवन रक्षक हार्मोन किस ग्रंथि से स्रावित होता है? तो एड्रिनल जो ग्रंथि है वहीं से जीवन रक्षक हार्मोन स्रावित होता है। बैरोमीटर में पारे के तल का एकाएक गिरना क्या दिखाता है? यदि बैरोमीटर में एकाएक पारे का तल गिर रहा है, इसका मतलब हो रहा है कि वहां पे आंधी तूफान आने वाला है। क्या आने वाला है? आंधी तूफान वहां आने वाला है। और यदि धीरे धीरे गिर रहा है तो बारिश होगी, और धीरे धीरे ऊपर उठ रहा है तो मौसम साफ होगा। तो ये सब चीज़ आप याद करके रखेंगे। चलते हैं हम लोग मॉडल सेट 14 की ओर। आर एच फैक्टर का संबंध किससे है? तो रक्त से है। आर एच फैक्टर का संबंध रक्त से है। पेनिसिलिन क्या है? तो पेनिसिलिन एक एंटीबायोटिक है। मनुष्य के हृदय में कितने प्रकोष्ठ होते हैं? चार। अंडा में कौन सा विटामिन नहीं पाया जाता है? देखिए अंडा में, दूध में, इस सब में विटामिन सी नहीं पाया जाता, इसलिए इसको संपूर्ण आहार नहीं कहा जा सकता है। प्रोटीन का पाचन किस एंजाइम द्वारा होता है? प्रोटीन का पाचन पेप्सिन के द्वारा होता है। ठीक है, ये पेप्सिन जो है उसको पॉलीपेप्टाइड्स में बदल देता है। तो कई बार ये भी पूछता है कि पेप्सिन किसमें बदल देता है, तो पॉलीपेप्टाइड्स में बदलता है। ब्राइटस रोग शरीर के किस अंग को प्रभावित करता है? देखिए ब्राइटस रोग जो है वो किडनी को प्रभावित करता है, जिसको वृक्क कहते हैं। ठीक है, किडनी का जो मौलिक इकाई है नेफ्रॉन कहते हैं उसको। अंडे के किस भाग में प्रोटीन अधिक पाया जाता है? तो अंडा का जो उजला भाग होता है बाहर तरफ, उसमें प्रोटीन अधिक पाया जाता है। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। लोहे के किस रूप में कार्बन की मात्रा न्यूनतम होती है? जो पिटवा लोहा होता है उसमें जो कार्बन होती है बहुत कम होती है, और जब ढलवा लोहा बनाया जाता है तो उसमें कार्बन की मात्रा अधिक हो जाती है। तो पिटवा लोहा जो है वो बनाया जाता है ब्लास्ट फर्नेस में। फर्नेस जो इस भट्टी में बनाया जाता है उस भट्टी का नाम है ब्लास्ट फर्नेस। और जो ढलवा लोहा बनाते हैं वो बनाते हैं कपोला फर्नेस में। तो ये दोनों चीज़ आप याद रखिएगा।
जीव विज्ञान का जनक किसे कहा जाता है? देखिए, जीव विज्ञान का जनक कहा जाता है अरस्तु को। एक चीज यहाँ पे ध्यान रखिएगा कि अरस्तु को जीव विज्ञान का जनक भी कहा जाता है, यानी कि बायोलॉजी का। और जब बायोलॉजी के दो सेक्शन बट जाते हैं, एक जूलॉजी और एक बोटनी, तो पहले हम लोग बोटनी का अध्ययन नहीं किया करते थे, यानी कि पेड़ पौधों का अध्ययन नहीं हुआ करता था। तो उस समय पूरा बायोलॉजी एक साथ ही था। तो पिता हो गया अरस्तु, और उसके बाद जब ब्रांच बटा तो केवल मानव मतलब एनिमल्स पे स्टडी होने लगा, तो उसके भी गुरु हो गए, मतलब पिता हो गए कौन? अरस्तु। अब बाद में बना ये मामला किसका? पेड़ पौधों का, तो उसके फिर फादर हुए थियोफ्रेटस। तो ऐसे याद रखिएगा कि वनस्पति विज्ञान जो है उसके पिता थियोफ्रेटस, और जीव विज्ञान और जंतु विज्ञान ये दोनों के पिता अरस्तु। रासायनिक दृष्टि से वाटर ग्लास क्या है? इसको कहते हैं सोडियम सिलिकेट। रासायनिक दृष्टि से वाटर ग्लास को क्या कहते हैं? सोडियम सिलिकेट कहते हैं। दर्द दूर करने वाली दवाएं क्या कहलाती है? देखिए, जो दवाएं दर्द दूर करेगी उसको एनाल्जेसिक कहेंगे, जो दवाएं बुखार दूर करेगी उसको एंटीपायरेटिक कहेंगे। इस तरह से याद रखेंगे। जो दवाएं बैक्टीरिया दूर करेगी उसको एंटीबायोटिक कहेंगे। प्रोटीन किससे बने होते हैं? प्रोटीन एमिनो एसिड से बने होते हैं। प्रोटीन बनाने में 20 तरह के एमिनो एसिड की जरूरत होती है, जिसमें से 10 तरह के एमिनो एसिड ऑलरेडी हमारे शरीर के पास होता है, और 10 तरह के एमिनो एसिड जो हैं हम लोग भोजन में ग्रहण करते हैं, और जो भोजन हम लोग ग्रहण करते हैं एमिनो एसिड्स को, उसको पहचानने के लिए आरएनए जो है वो बैठा रहता है और वही पहचान करता है कि कौन से एमिनो एसिड्स हमारे काम के हैं, जिससे हम लोग क्या बनाएंगे, प्रोटीन बनाएंगे। क्योंकि प्रोटीन फैक्ट्री किसे कहते हैं? राइबोसोम को कहते हैं। दूध में कौन सी शर्करा पाई जाती है? दूध में लैक्टोज पाया जाता है। वही फलों में पाया जाता है फ्रुक्टोज, गन्ना में सुक्रोज, और जो स्टार्च होता है, मंड जो होता है, उसमें तुम्हारा ये पाया जाता है, माल्टोज पाया जाता है। तो ये चारों चीज़ याद रखिएगा। एंटीबायोटिक्स नष्ट करते हैं किसको? बैक्टीरिया को। लोह का अंश सबसे अधिक पाया जाता है हरी सब्जियों में, खास करके पालक में। रानीखेत बीमारी कैसे संबंधित है? मुर्गियों से। रानीखेत बीमारी कैसे संबंधित है? मुर्गियों से संबंधित है। <coughs> ये वायरस से संबंधित बीमारी है। अल्जाइमर रोग में मानव शरीर में कौन सा अंग प्रभावित होता है? देखिए, अल्जाइमर रोग में मस्तिष्क को प्रभावित होता है। आप लोग उरी मूवी देखे होंगे, उसमें जो विक्की कौशल हीरो है उसकी जो माँ रहती है उसको अल्जाइमर हुआ रहता है, वो उसको भूलने की बीमारी होती है। यही है मस्तिष्क से संबंधित अल्जाइमर बीमारी। यदि आपको ये सेशन अच्छा लग रहा होगा तो लाइक जरूर कर देना, अपने दोस्तों तक शेयर कर देना, ताकि उनको भी फायदा मिल सके और आसानी से याद हो सके सारा कुछ। और जो हम लोग मैं डिटेल्स बता रहा हूँ, ये आपको बुक में डिटेल्स नहीं मिलेंगे, ये मैं अपने अनुभव के आधार पर आपको बता पा रहा हूँ। तो आप लोग हमसे जुड़े रहिए, इस तरह से आप लोग भी एक्सप्लेन करने लगेंगे कुछ दिनों में बुक को। अंडाणु का निषेचन प्रायः किसमें होता है? तो फैलोपियन ट्यूब में अंडाणु का निषेचन होता है। देखिए, और अंडाणु का निषेचन जब फैलोपियन ट्यूब में हो जाता है तो फिर चल जाते हैं ये यूटेरस में, और वहीं जाके बच्चा विकसित होने लगता है। ठीक है, यहाँ पे केवल जाइगोट बनते हैं।
पौधों में जैव पदार्थों का वहन किसके माध्यम से होता है? तो जैव पदार्थ जो होते हैं मतलब फूड जो होता है उसका वहन जो होता है फ्लोएम के माध्यम से होता है। और पौधों में जो जलीय पदार्थ होंगे मतलब जल कह सकते हैं एक तरह से, तो जल का परिवहन होगा जाइलम के माध्यम से। इत्र की तीखी गंध तथा सुगंध की पहचान मस्तिष्क के किस भाग द्वारा होती है? तो ये मस्तिष्क के सेरेब्रम के द्वारा होती है। और सेरिबेलम जो होता है उससे शरीर जो होता है बैलेंस होता है। यदि आप दारू पी लेंगे तो आपका सेरिबेलम जो है वो काम करना बंद कर देगा, इस कारण से आप लड़खड़ाते हुए चलते हैं, वो बैलेंस नहीं कर पाएगा शरीर को। एंटीबायोटिक क्या है, एम्पीसिलिन प्राप्त होती है किससे? तो ये बैक्टीरिया से प्राप्त होती है। किससे प्राप्त होती है? बैक्टीरिया से प्राप्त होती है। बढ़ते हैं हम लोग अगले मॉडल सेट की ओर। ये हमारा model set I think sixteen sorry fifteen. कौन सा तत्व हाइड्रोजन के साथ सबसे अधिक सम्मिश्रित बनाता है? तो कार्बन जो है वो हाइड्रोजन के साथ सबसे अधिक सम्मिश्रित बनाता है। कहीं भी देखिएगा तो कार्बन हाइड्रोजन मिल के कुछ बनैले हैं, तो ये सबसे ज्यादा कोई यौगिक का निर्माण कर रहा है तो कार्बन और हाइड्रोजन मिलके। जितना भी पेट्रोलियम है सब में क्या है, कार्बन हाइड्रोजन है, सबको हाइड्रोकार्बन कहते हैं हम लोग। कागज पर पुराने उंगली के चिन्हों को विकसित करने के लिए क्या किया जाता है? जैसे कि पुराना कागज हो गया, मान लो जमीन वमीन का जो कागज होता है बहुत पुराना हो जाता है, कोट उट में रखा हुआ रह जाता है। अब क्या हो रहा है उसमें से देखना है कि ठेपा सही है कि नहीं, मतलब जिसका उंगली लगाया गया वो सही है कि नहीं, तो उसको फिर से मतलब सामने लाना होगा ना जी। तो उसके लिए किसका यूज करते हैं, सिल्वर नाइट्रेट का घोल उस पर जब लगाएंगे तो फिर से अच्छे से देखने लगता है। डिहाइड्रेशन से प्रायः किस पदार्थ की कमी होती है? शरीर में जब डिहाइड्रेशन हो जाए, डिहाइड्रेशन मतलब क्या होता है, शरीर से पानी का किसी भी विधि से ज़्यादा करके बाहर निकलना, चाहे वो आपका उल्टी होने से हो जाए या फिर लूज मोशन होने से हो जाए, तो उसमें दिक्कत क्या होती है कि सोडियम क्लोराइड जो होता है वो ज़्यादा मात्रा में बाहर निकल जाता है। तो उसको भरपाई करने के लिए फिर से हम लोग ओ आर एस का घोल पीते हैं या फिर नमक चीनी पानी का घोल पीते हैं घर में बना के। तो ये सब चीज़ों से उसको ये कर सकते हैं हम लोग। पैक करने के लिए प्रयुक्त होने वाले सेलोफेन किससे बनी होती है? तो ये ग्लूकोज एसीटेट से बनी होती है। किससे बनती है? ग्लूकोज एसीटेट से। कैंसर के प्रसिद्ध दवा टैक्सोल किस वृक्ष से प्राप्त होती है? तो कैंसर की एक प्रसिद्ध दवा है टैक्सोल जो यू वृक्ष से प्राप्त होती है। यू ऐसे लिखा जाता है वाई ई डब्ल्यू, इसके वृक्ष से प्राप्त होती है। चीनी के शोधन के लिए कौन सा रंजक प्रयुक्त होता है? देखिए चीनी जो है ना, जो हम लोग घर में यूज करते हैं, वाइट वाइट सा दिखता है, ये चीनी में बोन ब्लैक का यूज किया जाता है। ठीक है, बोन ब्लैक का यूज करने से ये वाइट हो पाता है, इस कारण इसको पर्व त्योहार में बहुत लोग यूज नहीं करते हैं। कृत्रिम सिल्क को क्या कहते हैं? कृत्रिम सिल्क को रेयॉन कहते हैं। ठीक है, ये खुद से मतलब मैनमेड बनाया गया था। व्यक्ति का भार किस प्रकार के लिफ्ट में अधिक होता है? देखिए यहाँ पे तीन चीजों में समझाऊंगा। व्यक्ति का जो भार है लिफ्ट में यदि वो जा रहा है तो जब ऊपर जाते रहेगा तो लगेगा कि उसका भार ज़्यादा है, यदि ऊपर से नीचे आता रहेगा तो लगेगा कि भार कम है, और अचानक ऊपर से लिफ्ट टूट जाए तो उसका भार शून्य हो जाएगा। तो तीनों कंडीशन आप याद रखेंगे, इससे पूछ सकता है। हाइड्रोजन के समस्थानिकों की संख्या तीन, हाइड्रोजन, ट्रिटियम, ड्यूट्रियम, ये तीन समस्थानिक होते हैं इसके। द्रव्यों में उष्मा का सर्वोत्तम संवाहक है पारा। देखिए पारा जो है एक धातु है, लेकिन ये द्रव अवस्था में होता है कमरे के ताप पे, और इसमें ये जो है यदि द्रव पदार्थों में उष्मा का स, मतलब सर्वेक्ष चालक बोले, सर्वश्रेष्ठ चालक, तो वो पारा ही है। तारों के टिमटिमाने का आंशिक कारण क्या है? देखिए आंशिक या पूर्णतः यही कारण है कि इसमें वातावरणीय अपवर्तन होता है, क्योंकि हमारे वायुमंडल में पांच पांच लेयर्स हैं, जब वहाँ से प्रकाश चलता है तारों का तो इन सारे लेयर्स में से होके गुजरता है, और इन इन अलग अलग लेयर्स जो हैं इसका डेंसिटी अलग है, इसमें अपवर्तनांक अलग अलग है। इस कारण क्या होता है कि हमें लगता है कि तारा टिमटिमा रहा है, यानी कि इधर उधर जा रहा है। किसके साथ कॉस्टिक सोडा को उबालकर साबुन तैयार किया जाता है? तो फैट के साथ कॉस्टिक सोडा को उबालकर साबुन तैयार किया जाता है। घर में मत कीजिएगा, बहुत सड़ांध उसकी गंध आएगी, बहुत गंदा गमकेगा। मानव में कशेरुकों की कुल संख्या कितनी होती है? तैतीस। कशेरुक की कुल संख्या तैतीस। मानव शरीर में औसतन ऑक्सीजन की कमी, सॉरी, औसतन ऑक्सीजन तत्व की प्रतिशतता कितनी होती है? पच्चीस परसेंट होती है। ग्लूकोमा, ट्रैकोमा, ये सब किसके रोग है? नेत्र के रोग हैं। सभी जैव यौगिक का अनिवार्य मूल तत्व कौन सा है? जितने भी जैव यौगिक बनते हैं उसमें अनिवार्य मूल तत्व यानी कि सब, सबसे जरूरी चीज कौन सा है उसमें? वो कार्बन होता है। फोटोग्राफी में कौन सा अम्ल प्रयोग किया जाता है? फोटोग्राफी के अंदर हम लोग ऑक्जेलिक एसिड का यूज करते हैं। डायनासोर क्या थे? तो एक मेसोजोइक सरीसृप थे। क्या थे? मेसोजोइक सरीसृप। ये सेशन आपको पसंद आ रहा हो तो अपने दोस्तों तक शेयर जरूर कर देना, उनको जोड़ते रहिए, उन लोगों को शेयर करते रहिए, वीडियो को लाइक करते रहिए। आप लोग एक इंसान एक ही बार लाइक करे और चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लीजिए प्लीज़, ताकि आगे आने वाली जो भी वीडियोज़ हो उनके नोटिफिकेशन आपको समय समय पे मिलते रहें। बढ़ते हैं हम लोग मॉडल सेट सिक्सटीन की ओर। डायनामाइट का प्रमुख अवयव कौन सा है? तो डायनामाइट में नाइट्रोग्लिसरीन होता है। पर्णहरित में उपस्थित मुख्य धातु है मैग्नीशियम। देखिए ये जो क्वेश्चन है आज ही यूपी पीसीएस में पूछा है, ठीक है। क्लोरोफिल में क्या होता है, कौन सी धातु होती है? मैग्नीशियम होती है। कोबाल्ट सिक्सटी उत्सर्जित करता है गामा किरणों को, और गामा किरणें यहाँ पे तीन किरणों के बारे में बताऊंगा, कौन कौन सी? अल्फा, बीटा और गामा। देखिए अल्फा, बीटा और गामा में गामा की स्पीड सबसे अधिक होती है, अल्फा की स्पीड कम होती है। तो जिसकी स्पीड कम होती है वो खरगोश कछुआ वाला कहानी सुने हैं आप लोग? खरगोश की स्पीड बहुत तेज थी, तो जिसकी स्पीड सब बहुत तेज थी वो कम दूरी तक जाएगी, और जिसका स्पीड स्लो है वो बहुत दूरी तक जाएगा। तो यहाँ से क्या निष्कर्ष निकलता है कि अल्फा कणों का स्पीड कम होता है लेकिन बहुत दूर तक ट्रेवल करती हैं। गामा किरणें जो हैं उनका स्पीड बहुत तेज होता है लेकिन वो कम दूरी तक ट्रेवल करती हैं। और बीटा तो बेचारा बीच में है ही है, तो इसका मतलब आप लोग समझते ही होंगे अच्छी तरह से, इतना तो समझदार आप लोग हैं ही। बढ़ते हैं आगे, पृथ्वी का पलायन वेग कितना होता है? पलायन वेग को इस तरह से समझें आप लोग कि देखो, यदि नीचे से वो ढेला फेंके हम ऊपर, तो कितना स्पीड से फेंकेंगे कि वापस लौट के नहीं आएगा। तो ग्यारह पॉइंट दो किलोमीटर पर सेकंड के स्पीड से यदि फेंक दें हम तो क्या करेगा, निकल जाएगा ऊपर, गुरुत्वाकर्षण को छोड़ के ऊपर चला जाएगा, वो वापस नहीं आएगा। तो इसी को पलायन वेग कहते हैं, ठीक है। पृथ्वी का कितना है, ग्यारह पॉइंट दो किलोमीटर पर सेकंड। आगे क्वेश्चन में आने वाला है चंद्रमा और सूर्य सबका, वो भी मैं बता दूंगा। अल्कोहल का प्रयोग किस तापमापी में किया जाता है? देखिए, अल्कोहल का उपयोग किया जाता है यदि चालीस डिग्री के नीचे के तापमान को मापा जाना है तो वहाँ पे अल्कोहल का हम लोग प्रयोग कर देते हैं। किसी पदार्थ को गर्म करने पर क्या प्रभाव पड़ता है? देखिए, किसी भी पदार्थ को यदि हम गर्म करेंगे तो उसका आयतन बढ़ जाता है और द्रव्यमान नियत रहेगा। द्रव्यमान न ताप बढ़ाने से बढ़ता है न दाब बढ़ाने से बढ़ता है, किसी चीज़ से बढ़ता घटता नहीं है। लेकिन यदि उसको गर्म करेंगे तो आयतन उसका बढ़ जाता है। ध्वनि की चाल किस पर निर्भर करती है? तो देखिए, माध्यम की प्रत्यास्थता तथा घनत्व पर निर्भर करती है ध्वनि की चाल। माध्यम की प्रत्यास्थता कितनी है, मतलब माध्यम में इलास्टिसिटी कितनी है और उसका डेंसिटी कितना है, उस पर डिपेंड करता है क्या, ध्वनि की चाल। सबसे अधिक ध्वनि की चाल माध्यम में किस अवस्था में होती है? तो ठोस अवस्था में, फिर द्रव में और सबसे कम गैस में होती है ध्वनि की चाल। यदि हवा में कोई ध्वनि चल रही है और हवा में तापमान बढ़ा दिया है तो क्या होगा, तो उसका स्पीड भी बढ़ जाएगा। क्योंकि हवा में जैसे तापमान बढ़ेगा तो तापमान बढ़ने से क्या होता है, जितने भी मॉलिक्यूल्स होते हैं हवा के वो सब थोड़ा सा एनर्जेटिक हो जाएंगे, उसमें एनर्जी आ जाएगी। एनर्जी आने से वो ज़्यादा तेज प्रोपागेट कर पाएंगे, मतलब चल पाएंगे। इस कारण से साउंड भी बहुत तेज़ी से प्रोपागेट करने लगेगा। सामान्य आँख के लिए दूर बिंदु कितना होता है, अनंत, और नज़दीक बिंदु कितना होता है, पच्चीस सेंटीमीटर। प्रकाश का सबसे अच्छा परावर्तक किसे कहते हैं, समतल दर्पण को। समतल दर्पण जो है, यदि दो समतल दर्पण को आमने सामने रख दिया जाए नब्बे डिग्री के एंगल पे, तो उसमें अनंत पिक्चर्स बनेंगे। इंद्रधनुष का निर्माण किन किन क्रियाओं के द्वारा होता है? देखिए, इंद्रधनुष बनने में सबसे पहले तो प्रकाश का पूर्ण आंतरिक परावर्तन होगा, फिर अपवर्तन होगा और वर्ण विक्षेपण होगा, तब जाके इंद्रधनुष बनते हुए दिखाई देगा। तो इंद्रधनुष में सात कलर होते हैं, लेकिन आपको दो तीन ही दिखेंगे, तो बाकी कलर कहाँ चले जाते हैं ये भी तो आप पूछेंगे। तो बाकी कलर भाई प्रकीर्णित हो जाते हैं। प्रकीर्णित होने का मतलब वो फैल जाते हैं आकाश में, ठीक है, वो आपको दिखाई नहीं देते हैं, तो दो तीन ही दिखाई देते हैं। अब क्वेश्चन पूछता है कि इंद्रधनुष के बीच में कौन सा रंग आता है, तो इंद्रधनुष के बीच में हरा रंग आता है। बैजानी, हपीनाला, इस तरह से इसको शॉर्ट ट्रिक से याद कर सकते हैं। तो बीच में ह आ रहा है मतलब हरा रंग।
अब आते हैं प्रकाश का प्रकीर्णन किस पर निर्भर करता है, उसका तरंग दैर्ध्य पर। जिस कलर का तरंग दैर्ध्य जितना अधिक उसका प्रकीर्णन उतना ही कम, जिसका तरंग दैर्ध्य जितना कम उसका प्रकीर्णन उतना ही अधिक। जैसे बैगनी जो होता है उसका तरंग दैर्ध्य पैंतालीस सॉरी चार हजार एंगस्ट्रम होता है, इसलिए वो ज़्यादा फैल जाता है, मतलब पृथ्वी तक आ नहीं पाता है, सामने सामने आ नहीं पाता है। लेकिन लाल रंग जो होता है उसका जो तरंग दैर्ध्य होता है सबसे अधिक होता है, वो होता है सात हजार एंगस्ट्रम, इस कारण वो हमें दिखाई देता है, ठीक है, वो फैलेगा ज़्यादा नहीं आकाश में। सबसे कम तरंग दैर्ध्य किसका होता है? गामा किरणों का, ठीक है, ये इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स में बात कर रहा है। निकट दृष्टि दोष का कारण क्या है? नेत्र लेंस का मोटा हो जाना तथा फोकस दूरी कम हो जाना। और यहाँ पे कहेंगे निकट दृष्टि दोष में क्या होता है? देखिए निकट दृष्टि दोष में क्या होता है कि नज़दीक की वस्तुएं तो दिखती है लेकिन दूर की वस्तु नहीं दिखती है। ध्यान रखिएगा, नाम जैसा है उसका काम उल्टा है। नाम है निकट दृष्टि दोष, लेकिन होगा क्या कि दूर की वस्तु नहीं दिखेगी, नज़दीक की वस्तु इसको दिख रही होगी। इसको ठीक करने के लिए अवतल लेंस लगाया जाता है, ठीक है। तीन अक्षर का है निकट तो चार अक्षर का लेंस लगाएंगे अवतल। यदि दूर दृष्टि दोष होता है तो उसमें क्या होता है कि दूर वाली चीज़ दिखती, नज़दीक वाली नहीं दिखती। तो दूर दो अक्षर का है, वहाँ पे हम तीन अक्षर का लेंस लगाएंगे, मतलब उत्तल लेंस लगा देंगे, वो ठीक हो जाएगा। बस यही थी इसकी थ्योरी। अर्धचालक पर ताप का प्रभाव क्या पड़ता है? अर्धचालक जैसे सिलिकॉन जर, सिलिकॉन जर्मेनियम ऐसे जो तत्व हैं, इन पर ताप का प्रभाव ऐसा पड़ता है कि इसकी चालकता बढ़ जाती है। मतलब इसमें यदि आप करंट देंगे ताप बढ़ाने के बाद तो धड़ाधड़ उसको पास करेगा, थोड़ा सा अब इसमें प्रतिरोधकता नहीं रहेगी। हीटर का तार किसका बना होता है? नाइक्रोम का बना होता है। प्रोटॉन का भार इलेक्ट्रॉन का भार का कितना गुना होता है? तो प्रोटॉन जो है इलेक्ट्रॉन से 1836 गुना ज़्यादा भारी होता है। ध्यान रखिए, प्रोटॉन में प्लस चार्ज होता है, इलेक्ट्रॉन में माइनस चार्ज होता है, न्यूट्रॉन में कोई चार्ज नहीं होता है। CO2 gas का गुण क्या होता है? तो CO2 gas जो है वो अम्लीय होता है। टेस्ट में कैसा होता है? अम्लीय। मैंने टेस्ट किया नहीं है, लेकिन आप सब टेस्ट किए होंगे, मैंने भी टेस्ट किया एक्चुअली। जैसे आप लोग सोडा वाटर या फिर कोल्ड ड्रिंक्स पीते हैं तो आपका दांत जो है उस खट्टा खट्टा लगने लगता है। किस वजह से? कार्बन डाइऑक्साइड की वजह से। सीओ गैस का गुण क्या होता है? सीओ गैस मतलब कार्बन मोनोऑक्साइड गैस जो होता है वो उदासीन होता है। संयोजी इलेक्ट्रॉन की संख्या अधिकतम कितनी हो सकती है? संयोजी इलेक्ट्रॉन की संख्या अधिकतम आठ हो सकती है। संयोजी इलेक्ट्रॉन मतलब जो बाहरी इलेक्ट्रॉन, संयोजी इलेक्ट्रॉन को हम लोग वैलेंस इलेक्ट्रॉन, वैलेंस, वैलेंस नहीं, वैलेंस इलेक्ट्रॉन या बाहरी इलेक्ट्रॉन कहते हैं। तो जितने भी अक्रिय गैसें होती है जैसे helium, neon, argon, krypton, xenon, radon, ये जो गैसें हैं इनमें क्या होता है, बाहरी कक्षा में आठ इलेक्ट्रॉन हो जाते हैं, इस कारण से ये अक्रिय हो जाती हैं। अम्ल का लिटमस पत्र पर क्या प्रभाव पड़ता है? तो जितने भी अम्ल हैं वो लिटमस पत्र पर जब जाएंगे तो नीले लिटमस को लाल कर देंगे, लेकिन लाल लिटमस को कुछ नहीं करेंगे। ध्यान रखिएगा कि अम्ल जो है वो नीला को लाल कर देगा, लेकिन लाल यदि ऑलरेडी होगा तो उसको कुछ नहीं करेगा। अब बात आती है क्षार की। क्षार जो है वो लिटमस पेपर क्या करता है कि यदि लिटमस पेपर लाल रहेगा तो उसको क्षार नीला कर देगा, लेकिन ऑलरेडी पहले से ही नीला रहे तो उस पर कोई प्रभाव नहीं डालेगा। ये होता है लिटमस पेपर पे इन लोगों का प्रभाव। अब लिटमस पेपर कहाँ से बनता है? तो लिटमस पेपर जो है वो आपका बनता है कवक और शैवाल के मिलने से, ठीक है। अम्ल में कौन से तत्व के परमाणु अनिवार्य रूप से रहते हैं? तो कोई भी अम्ल जब होगा उसमें हाइड्रोजन जरूर रहेगा, बिना हाइड्रोजन के अम्ल नहीं होता है। भस्म जिसको क्षार कहते हैं, क्या लिटमस पत्र पर क्या प्रभाव पड़ता है? तो मैंने तो इसको बता दिया। दिया सलाई बनाने में किसका उपयोग करते हैं? लाल फास्फोरस का। कीटाणुनाशक के रूप में किसका प्रयोग किया जाता है? विरंजक चूर्ण का। साबुन बनाने की प्रक्रिया क्या कहते हैं? सपोनिफिकेशन कहते हैं। सेपोनिफिकेशन, साबुन बनाने की प्रक्रिया सेपोनिफिकेशन कहलाती है। सोप मतलब साबुन, और सपोनिफिकेशन कर दो साबुन बनाने की प्रक्रिया। रक्त का कितना परसेंट भाग प्लाज्मा होता है? तो रक्त में 60% भाग जो होता है प्लाज्मा का होता है। श्वसन क्रिया के फलस्वरूप किसका निर्माण होता है? श्वसन क्रिया के फलस्वरूप निर्माण होता है ऊर्जा का। श्वसन क्रिया जो है वो ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया कहलाती है। श्वसन में शर्करा का क्या होता है? श्वसन में जो श्वसन जब करते हैं तो जो शर्करा होती है उसका ऑक्सीकरण हो जाता है। आमाशय में भोजन का पाचन किस माध्यम से होता है? आमाशय में जो भोजन पचता है वो अम्लीय माध्यम में पचता है, लेकिन जैसे ही आमाशय से ये छोटी आंत की तरफ बढ़ने लगता है तो बाइल जूस से क्षारीय पदार्थ निकलता है और उस भोजन पे पड़ जाता है, इस कारण भोजन जो होता है वो क्षारीय हो जाता है। प्रत्येक वृक्क का भार कितना होता है? देखिए दोनों किडनियों का भार क्रमशः डेढ़ सौ डेढ़ सौ ग्राम होता है, ठीक है। 24 घंटे में मनुष्य लगभग कितना मूत्र का उत्सर्जन करता है? तो मनुष्य 24 घंटे में लगभग डेढ़ लीटर मूत्र का उत्सर्जन करता है। इसीलिए हम लोग को पानी हमेशा पीते रहना चाहिए, क्योंकि आप दिन में डेढ़ लीटर तो ऑलरेडी टॉयलेट कर देते हैं केवल। हार्मोन का क्या कार्य है? सभी प्रकार के शरीर में जितनी भी रासायनिक क्रियाएं हो रही है उसको नियंत्रित कौन करता है? हार्मोन करता है। राइजोबम किसकी सतह पर होती है? तो जो एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम है उसी के ऊपर में होता है राइजोबियम। एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम जो है उसको हम लोग कोशिका का स्तंभ कहते हैं। जैसे जो घर में पिलर होता है, पिलर क्या करता है? घर को थाम कर रखता है, मतलब ठाट कर रखता है, और वही काम करता है एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम, कोशिका को ऐसे फुला कर रखता है, ठीक है, उसको पिलर का काम करता है। और वो उसमें दो भाग होते हैं, एक चिकना भाग होता है, एक रुखड़ा भाग होता है। तो जो रुखड़ा भाग होता है उस पर प्रोटीन बनता है, जो चिकना भाग होता है उस पर फैट बनता है। ये चीज़ ध्यान रखिएगा।
प्रतिवर्ती क्रिया का संचालन केंद्र कौन सा है? मेरुदंड। प्रतिवर्ती क्रिया का मतलब जब हम, जैसे आप पढ़ रहे हैं, अभी पढ़ रहे हैं तो मतलब क्या है, आप हमारा वीडियो सुनने में अपना पूरा दिमाग लगा चुके हैं। अब इसके अलावा आपके आसपास क्या हो रहा है उससे आप कोई Awareness नहीं रखे हैं, लेकिन आपका जब दिमाग इस वीडियो पे पूरा लग गया तो आखिर आप पे कोई हमला होता है या फिर कुछ होता है तो उसके लिए शरीर कैसे तैयार रहेगा? तो उस समय क्या करता है कि वो अपनी जो तंत्रिका, सॉरी मेरुदंड की जो तंत्रिकाएं हैं उनको काम पे लगा देता है कि देख हम अभी पढ़ रहे हैं और तू लोग लग जाओ काम पे। जैसे ही कोई आके आपको धप्पा ऐसे करेगा तो अचानक से आप पे रिफ्लेक्स एक्शन देते हैं। वो किसकी वजह से होता हो पाता है? मेरुदंड की जो तंत्रिकाएं गई होती हैं, तो उसी को कहते हैं हम लोग प्रतिवर्ती क्रिया। संचालन केंद्र कहाँ है? मेरुदंड में है। उम्मीद करता हूँ आपको समझ में आ रहा होगा सारी बात। तंत्रिका तंत्र की रचनात्मक तथा क्रियात्मक इकाई क्या है? न्यूरॉन। तंत्रिका तंत्र की रचनात्मक एवं क्रियात्मक इकाई न्यूरॉन। और यदि हम लोग किडनी में बात करें रचनात्मक एवं क्रियात्मक इकाई, वो नेफ्रॉन कहलाता है। तो इसमें बहुत सारे लोग कंफ्यूज जाते हैं, न्यूरॉन नेफ्रॉन एक ही जैसा नाम होने से, तो आप कंफ्यूज मत होइएगा। मस्तिष्क में न्यूरॉन और किडनी में नेफ्रॉन। मनुष्यों के मेरुदंड से कितनी जोड़ी तंत्रिका निकलती है? यही इकतीस जोड़ी जो तंत्रिका होती है, ये दिमाग जब किसी दूसरे काम में लगा होता है तो ये एक्टिव रहती है, अचानक से हमको अपने ही चक्कर में डरा भी देती है। भारत में खोजा गया प्रथम कंप्यूटर वायरस कौन सा था? तो ये सी ब्रेन जो कंप्यूटर वायरस था, ये भारत में खोजा गया पहला कंप्यूटर वायरस था। सुहागा का रासायनिक नाम क्या है? बोरेक्स। सुहागा का रासायनिक नाम बोरेक्स। पेनिसिलिन का मुख्य स्रोत क्या है? कवक। पेनिसिलिन किससे बनाया जाता है? कवक से। पेनिसिलिन क्या है? एंटीबायोटिक्स है। कोकीन का मुख्य स्रोत क्या है? देखिए कोकीन का मुख्य स्रोत होता है एरिथ्रोजाइलोन कोका। एरिथ्रोजाइलोन कोका ये कोकीन का मुख्य स्रोत है। पीत रस को कौन स्रावित करता है? लीवर स्टोर कहाँ होता है? गोल ब्लाडर में। फलों का अध्ययन कहलाता है पोमोलॉजी। मस्तिष्क का सबसे बड़ा भाग सेरेब्रम। कोई गंध वगैरह जो भी पहचानता है सब सेरेब्रम पहचानता है। रक्त समूह की खोज किसने की थी? कार्ल लैंडस्टीनर ने 1901 में। पुष्प का अध्ययन कहलाता है एंथोलॉजी। लैक्रिमल ग्रंथियां उत्सर्जित करती हैं क्या? आंसू। जितना भी हम लोग आंखों से आंसू निकलता है कौन निकालता है? यही लैक्रिमल ग्लैंड्स निकालती हैं। रबर क्या है? एक प्रकार का प्राकृतिक बहुलक है। इसका प्राकृतिक बहुलक कौन सा है? तो आइसोप्रीन होता है। उसमें सल्फर मिलाकर हम लोग इसको वल्कनाइजेशन करते हैं ताकि हार्ड हो सके। ब्रह्मांड में सर्वाधिक मात्रा में पाया जाने वाला तत्व कौन सा है? ब्रह्मांड में सर्वाधिक मात्रा में पाया जाता है आपका हाइड्रोजन। सेफ्टी लैम्प के आविष्कारक कौन है? हम्फ्री डेवी जो है, उन्होंने सेफ्टी लैम्प का आविष्कार किया था खदान के अंदर जाकर काम करने के लिए। समुद्र की गहराई किस यंत्र से मापी जाती है? फैदोमीटर से। किस किससे? और उसके अंदर में क्या चीज़ है इस चीज़ को चेक करने के लिए सोनार लगाया गया होता है जहाज़ों में, पानी की जहाज़ों में। प्रकाश के तरंग सिद्धांत का प्रतिपादन किसने किया था? न्यूटन ने प्रतिपादन किया था प्रकाश के तरंग सिद्धांत का। क्योंकि प्रकाश जो है डुअल नेचर का होता है। एक तो आपका तरंग सिद्धांत भी है और एक उसमें पार्टिकल सिद्धांत भी है। तो ये डुअल नेचर का सिद्धांत दिया था डिब्रोगली ने। एक किलोवाट घंटा किसके बराबर होता है? तीन पॉइंट छः गुना दस के पावर छः जूल के बराबर होता है एक किलोवाट घंटा। कितना डिग्री सेंटीग्रेड को परम शून्य तापमान कहा जाता है? जब माइनस दो सौ तिहत्तर डिग्री सेल्सियस हो जाता है तो उसको परम शून्य तापमान कहते हैं, उससे अब कम तापमान नहीं हो सकता है। ध्वनि तीव्रता का सीजीएस मात्रक क्या है? देखिए, ध्वनि तीव्रता जो होती है उसका सीजीएस मात्रक डेसिबल होता है। अलग अलग इलाकों में अलग अलग डेसिबल तय होते हैं कहाँ पे आप कितनी ध्वनि कर सकते हैं। जैसे रेसिडेंस इलाके में आप 40 से 50 तक ध्वनि कर सकते हैं, जो कारपोरेशन वाले इलाके होंगे उधर थोड़ा ज़्यादा कर सकते हैं। इस तरह से इलाकों में बंधा होता है कितना डेसिबल आप ध्वनि उत्पन्न कर सकते हैं, ताकि इससे लोगों को परेशानी ना हो। हृदय तथा फेफड़ों की आवाज़ को सुनने के लिए किस यंत्र का प्रयोग करते हैं? तो इसमें हम लोग स्टेथोस्कोप का यूज़ करते हैं। डॉक्टर देखते हो जो आला का आता है, डॉक्टर के आला, वो क्या होला? स्टेथोस्कोप होला। थर्मामीटर का आविष्कारक कौन है? फ़ारेनहाइट। थर्मामीटर का आविष्कार किसने किया था? फ़ारेनहाइट ने। तो उम्मीद करता हूँ कि आपको ये वीडियो पूरी तरह से समझ में आई होगी, सारे क्वेश्चंस याद हो गए होंगे। यदि आपको इस वीडियो से फ़ायदा पहुँच रहा है तो निश्चित रूप से इस चैनल को आप लोग सब्सक्राइब कर लें और बेल को प्रेस कर लें, ताकि आगे आने वाले नोटिफिकेशंस आपको हमेशा मिलते रहें। और वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना यार, ताकि आपके दोस्तों तक बिना शेयर किए भी पहुंच जाए। धन्यवाद।